Welcome to viewers. आज की मेरी वीडियो उन लोगों के लिए जो बहुत ज़्यादा परेशान है और टेंशन का शिकार है कि वो अपना वेट किस तरह तेज़ी से कम करें। आज की इस वीडियो में मैं आपको 700 Calories का एक diet plan बताऊंगी। ये सात दिनों का जो diet plan है ये बहुत ज़्यादा बेस्ट है और ये तेज़ी से आपका वज़न कम करता है। ये diet plan जो है ये 100% काम करेगा। इसके रिज़ल्ट जो है वो आपको वन वीक के अंदर ही नज़र आ जाएंगे और आपका फाइव के जी तक जो है वो वज़न कम हो जाएगा सिर्फ एक ही हफ्ते में। इसके बाद इस प्लान में कुछ एडिशंस करनी है, ठीक है। इस diet plan को सिर्फ आपने सेवन डेज़ के लिए रखना है। अगर आप इसको कंटिन्यू करना चाहते हैं तो इसमें कुछ एडिशंस हैं, ठीक है, जो मैं आपको वीडियो में लास्ट में डिटेल से बताऊंगी। अभी मैं आपको सेवन डेज़ का जो diet plan है उसकी डिटेल बताऊंगी, ठीक है। इसमें आपने क्या करना है, सबसे पहले आ जाता है आपका प्री ब्रेकफास्ट। इसमें क्या करना है, आपने एक नीम गर्म ग्लास पानी का लेना है, ठीक है। उसमें आपने हाफ लेमन या फुल लेमन का जूस जो है वो ऐड करके उसको पी लेना है, ठीक है। अगर आप लेमन इस्तेमाल नहीं करना चाहते या लेमन की वजह से आपका गला ख़राब हो जाता है तो आपने उसकी जगह क्या करना है जी, एक चम्मच जो है वो हनी यूज़ कर लेना है नीम गर्म पानी में और उसको पी लेना है। उसके बाद अगर आप थर्टी मिनट की वॉक कर सकते हैं तो वो बेस्ट है, ठीक है, आपके लिए। नहीं तो कम से कम आप दस मिनट की वॉक लाजमी करें इस सेवन डेज़ के प्लान में। उसके बाद आपका आ जाता है ब्रेकफास्ट। ब्रेकफास्ट में क्या करना है, आपने एक ब्राउन ब्रेड का स्लाइस लेना है, ठीक है। उसके साथ आपने एक अंडे की जो है वो सफ़ेदी लेनी है, जर्दी का इस्तेमाल आपने बिल्कुल नहीं करना, ठीक है। उसके अलावा आपने अपने नाश्ते में क्या करना है, एक ग्रीन टी का कप लाजमी पीना है, ठीक है। उसके बाद आ जाता है जी आपका लंच। लंच से पहले आपने क्या करना है, लंच और ब्रेकफास्ट के दरमियान में आपने एक सेब या एक अमरूद का इस्तेमाल करना है, ठीक है। वो आपकी चॉइस पे है कि आप एक सेब खा लें या अमरूद खा लें, ठीक है। उसके बाद आ जाता है जी आपका लंच। लंच में आपने क्या करना है, आपने सब्जियों का सलाद इस्तेमाल करना है, ठीक है। उसमें आपने क्या करना है, तीन चार वेजिटेबल्स ले लेनी है कच्ची, ठीक है, उनका सैलड बना लेना है, ठीक है। उसको आपने एज आ लंच इस्तेमाल करना है। अगर आपने सब्जियां नहीं खानी तो आप मिक्स फ्रूट चाट भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन आपने उसमें बनाना या मैंगो का इस्तेमाल नहीं करना, ठीक है। अगर आपने ये नहीं खाना तो उसके अलावा आपके पास एक और ऑप्शन भी है कि आप एक बाउल दही भी इस्तेमाल कर सकते हैं बगैर क्रीम के, ठीक है। उसके बाद पाँच बजे आपने एक कप ग्रीन टी पीनी है, ठीक है, ये लाजमी है, ठीक है। उसके बाद अगर आप वॉक करें तो बेस्ट है, अगर आप वॉक नहीं करना चाहते तो उसके बाद आपने सात बजे क्या करना है, दो चम्मच इसबगोल लेना है, उसको आपने एक गिलास पानी में डाल के उसको पी लेना है, ठीक है। इसबगोल क्या करते हैं जी, एक तो आपके कोलेस्ट्रॉल लेवल जो होता है उसको मेंटेन करता है, सेकंड ये आपके वज़न को बढ़ने नहीं देता, ठीक है। वज़न को कम करने में ये बहुत ज़्यादा हेल्प करता है।
उसके बाद क्या है जी, आपने रात के खाने में क्या करना है, रात के खाने में आपने या तो एक पाव चिकन ले लेना है, ठीक है, उसको बॉयल फॉर्म में पका के खा लेना है, ठीक है। अगर आप वो नहीं कर सकते तो आपने चिकन की यखनी बना लेनी है। चिकन कितना लेना है, आपकी हथेली के बराबर चिकन होना चाहिए, ठीक है, उसकी आप यखनी बना के यूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा आप कैबेज चिकन की भी यखनी बना सकते हैं, ठीक है। अगर वो नहीं, आपने ये दोनों ऑप्शन नहीं करने तो उसके अलावा आपके पास थर्ड ऑप्शन ये है कि आपने दो चम्मच मसूर की दाल लेनी है, ठीक है, उसको पका के आपने उसका सूप बना लेना है। मसूर की जो दाल का सूप है वो बेस्ट होता है आपके वेट को लूज़ करने में, ठीक है। उसके बाद आपने थर्टी मिनट की वॉक करनी है, ठीक है। ये यहाँ पे वॉक जो है वो इधर मुकम्मल तौर पर आपने करनी है, ठीक है। यहाँ पे आपको इसमें कोई छूट नहीं कि आप वॉक करनी है कि नहीं करनी, यहाँ पे आपने लाजमी वॉक करनी है। उसके बाद आपने रात को बेड पे जाने से पहले क्या करना है, एक कप आपने लेमन ग्रीन ग्रास जो है उसकी ग्रीन टी ले लेनी है, ठीक है। जो लेमन ग्रास है उसकी आपने टी यूज़ करनी है, ठीक है। उसके अलावा जब आप ये जो डाइट प्लान को फॉलो कर रहे होंगे उसके दौरान आपने दिन में कम से कम पंद्रह ग्लास पानी जो है वो लाजमी आपने इस्तेमाल करना है। जितना ज़्यादा आप पानी का इंटेक करेंगे उतनी ही जल्दी से आपका जो वज़न है वो कम होना शुरू होगा, ठीक है। ये आपका जो था वो सात दिनों के लिए प्लान था, ठीक है। अगर आप अपनी इस डाइट को कंटिन्यू करना चाहते हैं तो आपने सेकंड जो वीक स्टार्ट होगा उसमें क्या करना है, उसमें आपने दोपहर को आधी रोटी जो है वो अपने खाने में शामिल कर लेनी है। इसके साथ साथ आपने आधा कप दूध बग़ैर मलाई के वो आप सुबह भी इस्तेमाल कर सकते हैं या रात को भी इस्तेमाल कर सकते हैं, वो भी आपकी डाइट में ऐड हो जाएगा। उसके अलावा नाश्ते में आप पाँच से छः बादाम जो हैं बग़ैर छिलके के वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। रात को आप उनको भिगो लें और सुबह नाश्ते में वो खा लें, ठीक है। उसके अलावा शाम को आपने दोपहर के खाने और रात के खाने के दरमियान में आप क्या करें, एक जो है वो फ्रूट चाट का बोल भी यूज़ कर सकते हैं। आपने वो फ्रूट्स इस्तेमाल करने हैं जो वेट लूज़ करते हैं, ठीक है। मैंगो और बनाना का आपने इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना, ठीक है, इस डाइट में। अगर आप इस डाइट को फर्दर फॉलो करते हैं तो थर्ड वीक में आपने क्या करना है कि रात के खाने में भी आप आधी रोटी को ऐड कर लें। इससे क्या होगा कि जो आपने रिड्यूस किया होगा वेट वो जो है वो बढ़ेगा नहीं, वो मेंटेन रहेगा और इसके साथ साथ आपका जो वेट है वो और ज़्यादा कम होना शुरू हो जाएगा। उम्मीद है कि मुझे आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। Thanks watching for my video and please subscribe my channel.